मां बहन और लौड़ा लहसुन करके इन दोनों लड़कों ने जो सफलता अर्जित की है वो आप सोच भी नहीं सकते। और अगर मैं पूछूं कि Mani Meraj या Harsh Rajput, इन दोनों में सबसे बड़ा गालीबाज कौन है, किसकी वीडियो में ज्यादा मां बहन की इज्जत उतारी जाती है या किसकी वीडियो में ज्यादा गालियां होती हैं, तो यकीन मानिए आप ईमानदारी से इस बात का जवाब भी नहीं दे सकते। और मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि Mani Meraj किसी परिचय के मोहताज नहीं है। ये वो लड़का है जो कि अपनी वीडियो में इतनी ज्यादा गालियां करता है। हालांकि एक खूबी ये भी है कि बहुत फनी वीडियो बनाता है, पर उसमें गालियां जरूर होती हैं। और उसी के सहारे ये वो लड़का है जिसको अभी हाल फिलहाल में Jio, Jio सिनेमा ने जो है बुलाया था IPL जो मैच चल रहा है उसमें Commentary करने के लिए। और ये Harsh Rajput है धाकड़ न्यूज, वो मास्क लगा के वीडियो बनाता है जिसमें ये फेक वीडियो बनाता है कि हम एक न्यूज़ रिपोर्टर हैं, और फनी अंदाज में गालियों का सहारा लेके दिन प्रतिदिन सब्सक्राइबर फॉलोअर्स बढ़ाता चला गया। और आज हम इन दोनों की बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज के जो कंटेंट क्रिएटर हैं, जो वो सोच रहे होंगे कि हम भी कभी इतने सफल होंगे कि हमारे बारे में न्यूज वाले लिखेंगे या न्यूज वाले इंटरव्यू करेंगे या कभी Jio सिनेमा जैसा बड़ा मंच मिलेगा, तो उनको बस हम बताना चाहते हैं कि सर, यहां बेहतर काम करने वालों को उतनी जल्दी पहचान नहीं मिलती जितनी जल्दी मां बहन करने वालों को मिल जाती है। नहीं तो आप खुद बताइए, Mani Meraj ने कंटेंट फनी बनाया हो, गालियां दी हो, वो बाद की बात है, पर ऐसी कौन सी इस लड़के की उपलब्धि है कि Jio सिनेमा ने IPL में Commentary करने के लिए भोजपुरी में बुला लिया? क्या उपलब्धि है? सिर्फ यही उपलब्धि है कि इसके पास सब्सक्राइबर हैं, इसके व्यूअरशिप है। ना भोजपुरी उतनी ढंग से आती है और ना ही इसको क्रिकेट का उतना नॉलेज है कि ढंग से Commentary कर पाए। और जब बैठ के पूछा जा रहा है तो Mani Meraj का यह जवाब था कि हाँ, जब हमनी के भोजपुरी में बोलल जाई तो भोजपुरिया आगे बढ़ी। गलत। Mani Meraj के या हमारे Commentary करने से भोजपुरिया आगे कबो ना बढ़ी। भोजपुरी आगे तब बढ़ी जब भोजपुरी जाने समझे वाला आदमी, क्रिकेट के भी बारीकी के समझे वाला आदमी बढ़िया से Commentary करी और वो बात जब लोग के जेहन दिल तक पहुंची, भोजपुरी तब आगे बढ़ी। कबो कंटेंट क्रिएटर के भाग्य इसलिए कभी भी नहीं चमकेगा कि Harsh Rajput जैसे लड़के को, और मैं इस लड़के की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि एबीपी न्यूज हो, जी हिंदुस्तान हो या कितना भी बड़ा मीडिया हाउस हो, हर कोई Harsh Rajput का इंटरव्यू कर रहा है और उस इंटरव्यू में इस लड़के से पूछा जा रहा है तुम्हारी कमाई कितनी है।
सर, माँ बहन की गालियां दोगे, अपनी इज्जत उतारोगे, कमाई तो होगी। कमाई करना बहुत बड़ी बात नहीं है। लड़कियां जैसे कपड़े उतार के कमाई कर रही हैं, वैसे ही लड़के गालियां दे के कमाई कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है नहीं, पर हमें बताना इसलिए जरूरी है कि आजकल के लड़के जो सोच रहे होंगे कि कंटेंट बना के कभी वो भी इतने सफल होंगे, तो उनको बता देते हैं कि सफल होना है तो आप ऐसे भी सफल हो सकते हैं। मतलब ये सफल होना थोड़ा सा आसान है, थोड़ा सा नहीं, बहुत आसान है। अब आप सोच रहे होंगे कि हमारे तो इतने फॉलोअर्स हैं नहीं, हमारे इतने सब्सक्राइबर हैं नहीं, हमारे इतने व्यू जाते नहीं हैं, तो मैं इन लोगों से जल रहा हूं और इसलिए मैं इनके बारे में निगेटिविटी फैला रहा हूं या मैं इनके बारे में गलत बोल रहा हूं। तो सर, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत हैं। हम तो बस ये पूछना चाहते हैं कि जो और लड़के हैं जो नया-नया कंटेंट बना रहे हैं, वो इन दो लोगों की सफलता देखकर क्या सीखेंगे, क्या समझेंगे? क्या वो ये नहीं सोचेंगे कि अगर आज गाली दे के कल वहां पहुंचा जा सकता है तो फिर हम भी क्यों ना सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए गाली से ही अपने कैरियर की शुरुआत करें। हम ये इसलिए कह रहे हैं कि क्यों नहीं नए लड़के माइक लेके, कैमरा पकड़ के क्यों नहीं अश्लील वाली हरकतें करेंगे, क्यों नहीं सोशल मीडिया पे नंगा नाच करेंगे, क्यों नहीं माँ बहन की इज्जत उतारेंगे, जब उनको दिख रहा है कि आगे वाले, आगे आने वाले कुछ समय के बाद इज्जत तो टॉप लेवल की ही मिल रही है। बड़े-बड़े मीडिया हाउस शानदार तरीके से इंटरव्यू भी कर रहे हैं और बड़े बड़ा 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 प्लेटफॉर्म भी मिल रहा है। और कल को आप आश्चर्यचकित मत होइएगा अगर Harsh Rajput या Mani Meraj को इससे भी बड़ा प्लेटफॉर्म या इससे भी बड़ी कुछ बात कहने का या जलवा दिखाने का मौका मिल जाए तो। हाँ, आश्चर्यचकित तब जरूर होइएगा जब किसी साधारण से लड़के को उतना बड़ा मौका मिल जाए। जैसे मिंटुआ एक भोजपुरी का, वो भी लड़का कंटेंट बनाता है, नितिन चंद्रा वो भी कंटेंट बनाते हैं, और भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बनाते हैं कंटेंट। पर अगर उनको मौका मिल जाए आश्चर्य तब जताइएगा। अगर इन लड़कों को इतना बड़ा मौका मिल रहा है तो आश्चर्य मत जताइए, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ बिजनेस है, टीआरपी का खेल है। आपने दर्शक कहीं से भी लाया हो, आपके सब्सक्राइबर कहीं से भी हो, आपका व्यूअरशिप कहीं से भी है, अगर है तो है। और उसका यूज मीडिया हाउसेस करते हैं, उसका यूज वेबसाइट करते हैं, उसका यूज ब्लॉगर्स करते हैं। और अगर मेरे इतना कह देने से आपको लगता है कि इनका योगदान समाज को बिगाड़ने में है या इनका योगदान बड़ा गंदा है, तो आप गलत हैं सर। कभी भी गरीब आदमी, कमजोर आदमी, नीचे दबे हुए तबके का दोष समाज को बिगाड़ने में नहीं होता है। दोष उनका होता है जो इनके बिगाड़ने में और ज्यादा सहयोग करते हैं। क्योंकि जब Mani Meraj कहा जाता है कि मुर्गा काटता था ये लड़का बैठ के, और उस लड़के की सोच ही कितनी होगी, वो क्या ही सोच सकता है। उसने ऐसे ही सोचा कि हम फनी वीडियो बनाएंगे, माहौल समाज वैसा, गालियों से शुरुआत करी, लोगों ने इतना व्यूअरशिप दिया कि धीरे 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 कद बढ़ता चला गया। और आज की, आज के समय में Mani Meraj की लोकप्रियता भी बढ़ी है और Jio सिनेमा जैसा प्लेटफॉर्म भी मिल रहा है। गलती Mani Meraj की नहीं है, गलती उस माहौल की है जिस माहौल ने Mani Meraj को इतना बड़ा बनाया। गलती Harsh Rajput की नहीं है, क्योंकि Harsh Rajput जब पैसों की तंगी से जूझ रहा था, जब इसे लग रहा था कि हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, क्या ही हो सकता है हमारे करियर का, तो चलिए ना यही करके देख लेते हैं। तो Harsh Rajput यही करने लग गया और यही करते करते आज इतना बड़ा हो गया कि एबीपी न्यूज हो या जी हिंदुस्तान हो या जी न्यूज हो, सभी इसकी बायोग्राफी छाप रहे हैं, पर वो ये नहीं लिख पा रहे हैं कि Harsh Rajput ने जैसे सफलता अर्जित की है, वो सफलता अर्जित करने का कोई बेहतर ढंग या बेहतर पैमाना नहीं है। और यही सच बोलने की हमने हिम्मत की है और यही कारण है कि आज तक से हमने Mani Meraj या Harsh Rajput का कोई इंटरव्यू नहीं किया था। मैं चाहता तो कर सकता था, पर क्या ही करता, क्या ही पूछता कि गाली देने कहां से सीखे, अपने वीडियो में गाली कहां से देते हैं, ये पूछ। पर इसके साथ साथ कुछ सकारात्मक पहलू भी हैं, जरा उस पर भी नजर डाल लीजिए। Mani Meraj भले ही गंदा कंटेंट बनाता हो, उसमें गालियों की भरमार रहती हो, पर आप इस बात को नजरअंदाज भी नहीं कर सकते कि वो कहने, बोलने या बताने का तरीका बेहद ही हास्यास्पद होता है, आपको हंसा देने वाला होता है। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात कि Mani Meraj जितने गाने कर रहा है वो सभी गाने ए लेवल के रह रहे हैं, ना तो उसमें अश्लीलता है, ना ही फुहड़ता है। वो बिहार भोजपुरी को प्रेजेंट भी कर रहा है और Mani Meraj जो गाने कर रहे हैं वो गाने वाकई कमाल के हैं। तो Mani Meraj ने इतना तो जरूर सीखा है कि भले ही हमें सफलता कैसी भी मिली हो, पर सफल हो जाने के बाद कैसे बेहतर करना है, कैसे सुधार लाना है और समाज को कैसे बेहतर चीजें देनी है, यह Mani Meraj ने जरूर दिखाया और बताया है। और इससे और यह भी मानना होगा कि पहले से अब Mani Meraj गाली गलौज भी कम ही परोस रहा है, पर इस लड़के में अभी भी कोई सुधार नहीं आया है। मतलब इसको खुद भी पता है कि हम ज्यादा सुधर गए तो हमारी कहानी ही खत्म हो जाएगी, तो इसलिए ये अभी भी उसी तरीके से, उसी अंदाज में, अभी भी उसी घटिया तरीके से अपनी बातों को रखता है और नया नया कैरी मिनाटी बनने का प्रयास कर रहा है। बाकी आप क्या सोचते हैं ज़रूर बताइएगा। और हमें पता है कि इनके फैंस हैं तो हमें गाली देंगे, और अगर थोड़ा सा भी आपके पास सेंस होगा तो अच्छी बात लिख के जाइएगा। बाकी आप देख रहे थे Public Platform, मेरा नाम Kumar Abhinav है। देखने के लिए धन्यवाद।